तो जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि ग्रेट एल्डर ने शिव हाउ को उसके सेवियर के बारे में बताया था, तो अब इस एपिसोड में ग्रेट एल्डर शिव how को उसके सेवियर का नाम बता देते हैं, जिसे सुनकर शिव हाउ बहुत ही ज्यादा शौक हो जाती है और पूछती है कि क्या सच में वो फेरी सिस्टर जियान डेनमार्क के चीफ हैं। जिस पर ग्रेट एल्डर कहते हैं कि इनर सेक्ट का एक भी डिसाइपल इमॉर्टल सेक्ट में जाने के काबिल नहीं है और सिर्फ तुम्हें ही वहां जाने के लिए चुना गया है, और जब तुम फेरी गेट के अंदर इंटर करोगी तो वहां पे तुम्हें बहुत सारे लोग हेल्प करने के लिए मिल जाएंगे और मुझे पूरा यकीन है कि जब वो फेरी सिस्टर ठीक हो जाएगी तो तुमसे मिलने के लिए जरूर आएगी। जिसके बाद सी how great Elder को thank you बोलती है। फिर ग्रेट एल्डर कहते हैं कि तुम और टैंग और बाकी के लोग जल्दी से जल्दी इनर सेक्ट में चले जाओ, और साथ ही कहते हैं कि तुम्हें जब भी टाइम मिले तो तुम मुझसे मिलने जरूर आना। फिर सी how great Elder को thank you कहती है और वहां से चली जाती है। फिर सी how Tang यून और बाकी के लोगों के पास आती है और वहां आके कहती है कि ग्रेट एल्डर ने अब हमें कभी और मिलने के लिए बुलाया है। जिस पर मेन गई सैड हो जाती है और वो प्रॉमिस हॉल के आगे घुटनों पर बैठ जाती है और कहती है कि ग्रेट एल्डर, मैंने हमेशा आपको अपना ग्रैंडफादर ही माना है और आपने भी इतने सालों तक मेरी अच्छे से देखभाल की, लेकिन अब मैं आपको यहाँ से छोड़ के जा रही हूँ, प्लीज इस टाइम आप मुझे अपना ग्रैंड डॉटर एक्सेप्ट कर लीजिए। जिस पर ग्रेट एल्डर तुरंत बाहर आते हैं और मेन गई को उठाते हैं और कहते हैं कि तुमने मुझे अपना ग्रैंडफादर कहा, ये मुझे काफी अच्छा लगा। और फिर मेन गई ग्रेट एल्डर से कहती है कि 5 साल पहले आपने मुझसे मेरी आइडेंटिटी के बारे में पूछा था, लेकिन उस समय मैंने आपको कुछ भी नहीं बताया था। और फिर कहती है कि क्या आप जानते हैं 10 साल पहले मू सेंगफेन में क्या हुआ था। जिस पर ग्रेट एल्डर कहते हैं कि मुझे बस इतना पता है टोंग योंग सेन दूसरों की मदद करते वक्त मारा गया था। फिर ग्रेट एल्डर कहते हैं कि कहीं तुम उसी की बेटी तो नहीं हो। जिस पर मेन गई अपना सर हिलाती है और कहती है कि मैं उस टाइम मुंग फेंग सेंग की प्रिंसेस थी और वहाँ मेरे पिता को किसी ने मार दिया था, लेकिन मैं अपनी मदर के बारे में बिल्कुल भी नहीं जानती कि वो जिंदा है या फिर उन्हें भी किसी ने मार दिया, इसलिए मैं 5 साल पहले वहां से भागकर हुआंगफू माउंटेन पर चली आई थी, जहां आपने मुझे बचाया था और मेरा ख्याल रखा था। और फिर मेन गई रोने लगती है, जिस पर ग्रेट एल्डर उसे रोने से मना करते हैं और कहते हैं कि तुम जब स्ट्रांग हो जाओगी तो तुम, मैं और टैंगयुंग मिलकर तुम्हारे फादर का बदला लेंगे और तुम्हारी मदर को भी ढूंढ लेंगे। जिस पर टैंगयुंग कहता है कि ग्रेट एल्डर आप चिंता मत करिए, मैं फ्यूचर में मेन गई के फादर का बदला जरूर लूंगा और उसकी मदर को भी ढूंढ लूंगा और इसके बाद ही मैं इसके साथ शादी करूंगा। और ये सुनकर ग्रेट एल्डर टैंगयुंग के पास आते हैं और कहते हैं कि मुझे तुम्हारी बातें सुनकर काफी अच्छा लगा, लेकिन अब तुम लोग जल्द से जल्द यहाँ से इनर डोर के लिए निकल जाओ, क्योंकि इनर डोर का रास्ता बहुत ही ज्यादा लंबा है। जिसके बाद चारों डिसाइपल एल्डर को बाव करते हैं और वहां से इनर गेट के लिए निकल जाते हैं। और फिर सीन चेंज होता है और हम देखते हैं कि ये टैंगयुन और बाकी के सारे लोग इनर गेट के पास पहुंच चुके होते हैं, जहां टैंगयुन को दो डिसाइपल देख के कह रहे होते हैं ये तो वही टैंगयुन है जिसने लॉ इन्फोर्समेंट के एल्डर को मारा था। और यहाँ के लॉ इन्फोर्समेंट एल्डर ने कहा है कि जो भी टैंगयुन को मारेगा उसके लिए एक बहुत ही बड़ी अचीवमेंट होगी। और इन दोनों की बातें टैंगयुन भी सुन लेता है और सोचने लगता है कि मैंने कल ही क्यों योंगकोंग को मारा था और मैंने नहीं सोचा था कि उसकी मौत की खबर इतनी जल्दी लोगों में फैल जाएगी और मेरे यहाँ आने से पहले ही मुझे मारने के ऑर्डर दे दिए गए हैं। और यहाँ पे वो दोनों डिसाइपल उन चारों को घूर रहे थे जिसके बाद सुजियान उन दोनों से बोलती है कि क्या तुमने पहले कभी ब्यूटीफुल लेडी को नहीं देखा जो कि तुम्हारे मुंह से लार टपक गई। जिस पर पहला डिसाइपल कुछ बोलने वाला होता है, लेकिन तभी दूसरा डिसाइपल उसे रोक देता है और कहता है कि जूनियर सिस्टर तुम्हें इतना ज्यादा रूड होने की जरूरत नहीं है, वैसे भी हमें तुम्हारे अंदर कोई भी इंटरेस्ट नहीं है। जिस पर सुजियान गुस्सा करने लगती है तो टैंगयुंग उसे रोक लेता है और कहता है कि तुम रहने दो, तुम्हारा ब्रदर इन लॉ इन दोनों को संभाल लेगा। और तभी पीछे से मेनघई भी आ जाती है और कहती है कि मैं इन दोनों की कल्टीवेशन लेवल नहीं देख पा रही हूँ, इसीलिए हमें इनके साथ फाइट नहीं करनी चाहिए। जिसके बाद मेनघई उन दोनों से माफी मांगती है और कहती है कि हम लोग इनर डोर के न्यू डिसाइपल हैं, और वो फिर दोनों से इनर डोर को ओपन करने के लिए कहती है और उसे एक ही पंच में उसे जान से मार देता है। जो देखकर पहला डिसाइपल डर जाता है और वो आसमान की तरफ कोई सिग्नल छोड़ता है, जिसके तुरंत बाद टैंगयुंग उसके सामने आ जाता है और उसे भी एक पंच मार के ही वहीं पे गिरा देता है। और उसके बाद उसे अपने सिर्फ एक ही हाथ से गला पकड़ के उठा देता है। जिसके बाद दो डिसाइपल कहता है कि अब तुम्हें क्या चाहिए। जिसके बाद टैंगयुंग कहता है कि मैं कोई क्रिमिनल नहीं हूँ, लेकिन अगर मुझे कोई निराश करता है तो मैं उसे जान से मार देता हूँ। जिस पर वो डिसाइपल कहता है कि मैं तुम्हें जान से नहीं मारने वाला था। जिस पर टैंगयुंग कहता है कि मैंने पहले ही तुम दोनों की बातें सुन ली थी। और ये सुनकर वो डिसाइपल और भी डर जाता है और उससे माफी मांगने लगता है और कहता है कि हम तो बस ऑर्डर्स को फॉलो कर रहे थे और मैं दोबारा से ऐसी गलती नहीं करूंगा, प्लीज मुझे जाने दो। तो ये सुनकर टैंगयुन कहता है कि अगर तुमने सिर्फ मुझे मारने की ट्राई किया होता तो मैं तुम्हें शायद जाने भी देता, लेकिन तुमने मेरी लेडी को गंदी नजरों से देखा है तो मैं तुम्हें कैसे जाने दे सकता हूँ। जिसके बाद टैनयुंग उसका एक हाथ तोड़ देता है और फिर उसे इनर गेट का डोर ओपन करने के लिए कहता है। जिसके बाद वो डिसाइपल इनर गेट का डोर ओपन कर देता है। जिसके बाद टैंगयुंग और बाकी के लोग इनर गेट में इंटर कर लेते हैं। अंदर आने के बाद टैंगयुंग मेनघई से कहता है कि ये सीन मुझे 2 साल पहले के हुआंगफू सेक्ट का याद दिलाता है। और ये सुनकर मेनघई कहती है कि 2 साल पहले हमें ऐसा लगता था कि ये जगह कैसी होगी जहाँ पर सभी आउटर गेट के डिसाइपल लाकर प्रैक्टिस करते हैं। और फिर वो दोनों बातें करने लगते हैं कि तभी सुजियान पीछे से आ जाती है और कहती है कि अब तुम दोनों बस करो, मैं और ज्यादा तुम दोनों की रोमांटिक बातें नहीं सुन सकती। जिस पर मेनघई कहती है कि तुम मेरा हमेशा मजाक उड़ाती हो। और ये कहकर वो सुजियान को दौड़ाने लगती है। जिसके बाद सुजियान सिउ हाउ का भी मजाक उड़ाती है। जिसके बाद टैंगयुंग सिउ हाउ को भी उन दोनों के साथ जाके खेलने के लिए बोलता है। तभी थोड़ी देर के बाद वहाँ पे एक बंदा आ जाता है जो पूछता है कि तुम में से मेनघई और सुजियान कौन है। और ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो और भी अमेजिंग सीरीज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हाँ, thanks for watching.